चू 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 हेई हेई नमस्ते फीर जी आपके हर एक प्रोब्लम के दवा लेकर मैं आ गई हूँ नो से बारा बजे तक आपकी सहेली रेनू चू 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 40 में 20 का दिखना है मैं हूना आपके साथ में मिर्ची FM पर 9 से बारा बजे तक Monday to Friday मिर्ची it's hot नमस्कार समाचार दर्शन के साथ मैं हूँ शैरीन लता Northern Division के एक पास्टा को आश्राम वाले लेवू मेजिस्ट्रेट्स कोट में पेश किया गया था जिस पर 2006 में एक व्यक्ती को शैरीरिक चोट पहुचाने का अभियोग है ऐसे अभियोग है कि जोने दाकानाउतों ने ये हरकत फैस्ट जन्वरी 2006 से जुलाई 2006 के बीच की स्टेट लोया मेली वो सवाले ने मेजिस्ट्रेट को जानकारी दी कि पुलीस कई और गंभीर अपराधों के सिलसने में वेक्ती पर चानबीन कर रही है स्टेट ने ये कहते हुए जमानत का विरोट है कि शायद अभी उक्त विक्टिम्स के साथ हस्ताशेप करेंगे स्टेट ने मामले में पूरी चान बीन करने में साथ दिनों के समय की मांगी है पास्ता की जमानत के अर्जी की सुनवाई शुकरवार को की जाएगी परिमेंटेरियन्स ने आज नेशनल बजट पर एक ब्रीफिंग में भाग लिया मिनिस्ट्र आफ फारेन्स ने मेंबर्स ओफ दी हाउस को जान करी दी कि बजट डोकुमेंट्स में क्या कुछ शामिल है फारेन्स मिनिस्टर आया सेयद कयों का कहना है कि सेशन के बाद वे पार्लिमेंट में और भी इंफर्म्ड डिबेट्स की आशा कर सकते है इसी तरह की ट्रेनिंग आज शाम नौन गवर्मन्ट ओगनाजेशन के लिए आयो जित किया गया था ऐसी आशे की जा रही है कि सरकार अगले महीने एक स्टाइट आउंड कमपनी की बिक्री की घोशना करेगी इन में शामिल है एरपोर्ट्स फीजी लिमिटेड, फीजी एलेक्टरिसिटी आउथोरेटी, फीजी पोर्ट्स कोपरेशन लिमिटेड या फिर गवर्मन्ट प्रिंट्री पब्लिक एंटरप्राइज मिनिस्टर या सयद खयूम ने फबीसी टीवी की फोदर रेकोट प्रोग्रेम में कल राद बताया कि डावेस्ट करने वाले निरने के बाद से स्टाइट आउंड एसेट्स में काफी प्रगती देखने को मिला है सयद खयूम ने बताया कि F.E.A. शेयर्स के बारे में वे बाद में कोई विचार करेंगे क्योंकि ये एक बड़ा एंटिटी है फाइनेंस मिनिस्टर आशावादी है कि इसमें से 61 की बिकरी को 6 नवेंबर को 2016 बजट आनाउंस्मेंट से पहले फाइनलाइस कर दिया जाएगा और खेलकूद में फ्लाइंग फीजियन्स प्रॉप इसे दोलाटी के घुटने में चोट लगी है जिस वजह से वे रगबी वर्ल्ड कप के बचे हुए पुल मेचस में हिस्सा नहीं लेंगे दोलाटी को कल ट्रेइनिंग सेशन के दोरान चोट लगी थी फ्लाइंग फीजियन्स रिजेफ दनियाला करोई कल से फ्लाइंग फीजियन्स केम्प में शामिल होंगे फीजी का सामना उनके आगले पुल मेच में शुकरवार को 3.45 आएम पर वेल्स के खिलाफ होगी आप इस मेच को FBC TV पार देख सकेंगे अरियत है आज के मुख्य समाचार शुबरातरी अरियत है अरियत हैं को FBC TV पार से खिललेवाद को प다 शालेवार को में शुकरवार को यालेवार शुबरा को अरियत है